तापमान 50 डिग्री सेल्सियस से अधिक होने पर बिजली कटोती पर इराकियों ने बगदाद में विरोध प्रदर्शन किया बोईंग 737 कारगो विमान दो के साथ हवाई में समुद्र में अपातकालीन लेंडिंग किया एक सर्वे के के अनुसार इंटर्नेट के बिना करनाटक में 40 प्रतिशत शात्र, 33 प्रतिशत के पास उपकरणों की कमी बीबीमपी चीफ ने कहा 18244 आयू वर्क के सभी सरकारी केंद्रों पर टीका करण अभी तक शुरू नहीं हुआ है आग्रा में शादी समारोह में 16 वर्षिय लड़के की गोली मार कर हत्या। अस्पताल के मदद से इंकार करने पर ओरिसा के व्यक्ती ने पत्नी के शव को गोध में लिया। उन्हें रेलवे मंडल ने फेस मास्क नहीं पहनने पर 1.52 लाख रुपे का जुर्माना वसुला। भारतिय नेवी के जाबिर ओलंपिक में 400 मीटर बाधा दौर के लिए क्वालिफाइ करने वाले पहले भारतिय व्यक्ती। गोव में कर्फ्यू 12 जुलाई तक बढ़ा, दुकानों को सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक खोलने की अनुमती। एक मिनिट की खबर को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें।